प्रदेश में थाना एलवू शेतर के गाउं नखतपूर में थाना एलवू पूलिस ने छापे मारे कर एक विट गाड़ी से 200 से अधिक साड़िया वह चुनाव प्रचार समगरी ब्रामत की है वहीं गाड़ी पर प्रधान पद के प्रतियाशी का बैनर भी लगा हुआ है गाड़ी से दो आरोप्य को पूलिस ने हिरासत में ले लिया है तथा गाड़ी के पिछले शीशे पर प्रधान पद के प्रतियाशी ने तरपाल यादव का बड़ा बैनर भी लगा हुआ है साथी दो यूगकों को हिरासत में ले लिया गया है जबकि प्रधान पद के प्रतियाशी स्वयम गाड़ी के साथ नहीं मिले है CEO City अभे नरायन सिंग ने बताया कि थाना पुलिस ने गाड़ी वो दोनों यूगकों को हिरासत में ले लिया है पकड़े गई यूगकों ने अपने नाम सचिन पूतर दलवीर यादव निवासी नखतपूर वह अभे कुमार पूतर सुरेश यादव निवासी नगला गजपती थाना अली गंज जनपत एटा बताया है जबकि प्रधानपद के प्रत्याशी नेतरपाल यादव मोके से गायब होने में काम्याब हो गए पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ अचार सहीता उलंगन की धाराओ में मुकत्मा दर्च किया है यह एक सूचना मिली थी ग्राम नखतपुर ठाना यलाओ के अंतरगत एक गाम है जहां पर हमारे चौकी इंचार्ज फरीद पूर में गस्त कर रहे थे और इस दोरान उनको मुक्बिर के द्वारा सूचना मिली कि वहां के प्रत्याशी है नेतरपाल सिंग यादव उनके द्वारा साड़ी बाटी जा रही है और इसके लिए लेकर के गए हुए है इस सूचना पर जब वहां पर वो लोग पहुंचे मुक्बिर के द्वारा ये बताए गया वहां पर कुछ अपना वीड़ भर बाकी लोगों ने देख करके भागने की कोशिश की जिसमें से एक ब्यक्ति जो नेतरपाल सिंग है वो भागने में सफल लहा लेकिन दो लोग ज है साथ ही जो नेतरपाल सिंग है उनकी पराश की ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सब सीडी जैसे कि फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जेस फ्री और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें